नमस्कार मित्रों स्वागत है आप सभी लोगों का हमारी यूटीब चैनल में आज एक समस्या बहुत ही जोरों पर लगबग बन रही है वो है बाल का ज़ड़ना बालों का गिरना अभी जो छोटे छोटे बच्चें 14 साल 15 साल या 18 19 साल के वे उनके भी बाल ज़ड़ने लग सफेद होने लग गए हैं और इसके लिए नाना परकार के तेल लोग लगा रहे हैं दवाएं खाय रहे हैं ठीक है डॉक्टर को दिखा रहे हैं ये टू पे सर्च कर रहे हैं उनको ये भी नहीं मालूम कि जो हम लगा रहे हैं वो कितना हानिकारक है या लाबदायक है बगैर जाचे परखे जो जैसा बता दे रहा वैसा यूज कर रहे हैं चुकि उनको अपने बाल बड़े करना है बाल जो गिर रहे हैं उनको रोकना है बड़ी समस्या है सबसे बड़ा कारण है कि आप अपने पेट को साफ रखिए फास्ट फूड से दूर रखिए बहुत मिर्च मसाले वाली चीज कम खाईए बहुत ज़्यादा आप सैंपू लगाना ठीक है ये भी हनका रखोता है तो नियम का पालन करें नियम का पालन क्या खान पान रहन सहन पे अगर आप ध्यान देते हैं तो यह कहीं हद तक रुख सकता है पंद्रा दिन पे हफ्ते में एक बार आप सैंपू करें वो भी अच्छा आयरुबैदिक या सिका काई रीठे का करें लेकिन आज हम जो आपको उपाई बताने जा रहे हैं जो चीज दिखाने जा रहे हैं ये ग्रामिड एलाके में या जो राजस्थान मद परदेश हर्यान में भी कहीं-कहीं देखने को मिलताओं और उत्रखंड कई जगे इसे हम सरपत बोलते हैं ृटीक है सरपत भी बोलते हैं और इसे पतवार भी बोलते हैं कैमरा घुमा तो इस पतवार इसका प्य। इसा विरिच होता है। और इस समय मतलब आप को बताएं number से चनौरी के बीच ऐसे ये फूल आते हैं इसके नारियल का जो तेल होता है जिसे गोले का तेल बोलते हैं गोले का तेल एक मुठ्थी ही प्सक्राइब बहुत ही चमतकारी चीज और जिस्तना घहना है ऐसे बाल को घहना करतेगा तोटने नहीं देगा आप 80 वर्स 90 वर्स के हो जाओगे अगर 40 दिन 50 दिन लगा लिए या आप कांटीनू लगाते रह गए तो आपके बाल कोई गिरने नहीं देगा एक महिने बाद अगर आप अपने बाल को मुठीस पकड़ के खींचोगे तो दो-चार बाल भले आएंगे लेकिन तूटेगा नहीं यह ऐसी चीज है तो नारिल के तेल में इसको जलाकर छान लें नारिल के तेल को गरम करें एक लीटर को फिर इसको डाल दें डालने बाद यह जब काला पड़ने लगे तो नारिल के तेल को उतार लें उतारने बार छान कर रख लें और उसे सुबह साम लगाएं अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगिए तो हमारे चैनल को क्लिक करें लाइक करें सस्क्राइब करें धन्यवाद